तो जिस तरह से इस समय बहुजन समाज पार्टी एक से एक बड़ी से बड़ी जनसभाएं कर रहे हैं, बड़ी से बड़ी रैलियां कर रहे हैं, पार्टी के छोटे से कार्यकर्ता से लेकर बड़े से बड़े कार्यकर्ता तक, यानी बीएसपी सुप्रीमो मायावती जी भी 2024 के लोकसभा चुनाव में धमाकेदार रैलियां करती हुई नजर आएंगी आपको। अभी तो बहन जी पहली रैली ही नागपुर में की थी, उसी रैली में उन्होंने इतना हार्ड भाषण दिया कि बीजेपी सहित कांग्रेस और अन्य दलों की भी मुसीबतें बढ़ा दी। अगर बहन जी ऐसे ही एक्टिवनेस हो जाएंगी और बहुजन समाज पार्टी ऐसे ही एक्टिव हो जाएगी तो जो भी छोटे मोटे दल और यहाँ तक कि बीजेपी कांग्रेस अपने बड़े बड़े दावे करती हैं, उन सभी दावों को बहुजन समाज पार्टी कहीं ना कहीं बड़े ही पीछे छोड़ देगी। और जो लोग ये कह रहे थे कि बहुजन समाज पार्टी एकदम से ख़त्म हो चुकी है, उसका कोई जनाधार अब बचा ही नहीं है, तो उनको तो कहीं ना कहीं बहुजन समाज पार्टी का ये बदलाव उनको मुंह तोड़ जवाब देता हुआ नजर आ रहा है। अब बहन जी जब ये ताबड़तोड़ रैलियां कर रही हैं, आकाश आनंद उधर यूपी में ताबड़तोड़ रैलियां कर रहे हैं एक के बाद एक। अभी तक उन्होंने आगरा और मथुरा की कल रैली की थी, उसको लेकर आकाश आनंद ने बहुत बड़ा बयान दिया है, वो भी हम आपको बताएंगे। और साथ ही बहुजन समाज पार्टी जिस तरह से 2024 के लोकसभा चुनाव को लेकर बड़ी से बड़ी रैलियां, बड़ी से बड़ी जनसभाओं कर रही हैं, इसको देखते हुए कहीं ना कहीं वो दिन दूर नहीं जब बहुजन समाज पार्टी की सुप्रीमो बहन कुमारी मायावती इस देश की पहली दलित प्रधानमंत्री बनेंगी। वो दिन भी दूर नहीं अगर ऐसे ही मेहनत बहुजन समाज पार्टी के अंदर होता रहेगा। और अगर ऐसे ही मेहनत होता तो बहुजन समाज पार्टी आज यहाँ तक नहीं पहुँचती। जिस हद तक बहुजन समाज पार्टी यूपी की चार चार बार बहन जी मुख्यमंत्री रही, वहाँ पर भी उनका जो औसत है, वोट का परसेंटेज है, वो बहुत हद तक डाउन हुआ है। क्यों डाउन हुआ है? क्योंकि उन्होंने, लोग कह रहे थे कि वो बीजेपी की बी टीम है और बहन जी इस पर अपनी कोई बड़ी प्रतिक्रिया नहीं दे रही थी, तो लोगों को कहीं ना कहीं विश्वास होने लगा कि हाँ बहन जी बीजेपी की बी टीम हो सकती हैं, तभी तो कोई प्रतिक्रिया नहीं दे रही हैं। मगर अब जब इस तरह से बहन जी ने पूरा एकदम काला चिट्ठा जिन जिसका जो भी था उन्होंने खोल कर रख दिया है, सब कुछ बातें साफ कर दी है, तो अब ऐसा लग रहा है कि बहुजन समाज पार्टी इस समय अपनी पहले जैसे जो 2012 में और 2006 में देख लें, वैसा एक्टिवनेस कहीं ना कहीं अब आ रहा है। और आकाश आनंद जिस तरह से इस समय बहुजन समाज पार्टी को सोशल मीडिया पर भी काफ़ी ज़्यादा हद तक प्यार मिल रहा है। और वहीं साथ ही हम आपको बताएंगे यूपी के पूर्व मुख्यमंत्री यानी अखिलेश यादव ने, उन्होंने क्या बड़े दावे किए हैं। अगर हमारी सरकार बनती है, यूपी के अगर हम 80 सीटों पर जीतते हैं तो हम ये ये काम करेंगे। और वहीं साथियों आपको बताएंगे राहुल गांधी ने मोदी के पुराने वादे को लेकर और महंगाई को लेकर एक बड़ी सी लिस्ट तैयार की है। उसमें लिस्ट में क्या कुछ लिखा है महंगाई और बेरोजगारी को लेकर, सब कुछ हम आपको बताएंगे। और वहीं साथियों आपको बता दें, जिस तरह से समाजवादी पार्टी के प्रवक्ता कह रहे हैं कि आकाश आनंद बहन जी को, यानी बीएसपी सुप्रीमो को बहन जी क्यों कह रहे हैं, आदरणीय बहन जी, जो कि उनकी वो बुआ लगती हैं, उनको आखिर बहन जी क्यों कह रहे हैं, तो उसी पर उनको मुंह तोड़कर जवाब मिला है। आखिर क्या कुछ है, सब कुछ हम आपको बताएंगे। और वहीं साथियों अगर आपको बता दें, हमारे देश के Pm यानी नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने अपनी बड़ी प्रतिक्रिया दी है सोशल हैंडल एक्स पर, वो भी हम आपको बताएंगे। और वहीं साथियों तमाम वो खबरें हैं जो टीवी चैनल अब अखबार नहीं दिखाते हैं, जो खबर खास करके बहुजन समाज से रिलेटेड होती है, हम ऐसी खबर लेकर आते हैं। तो अपने इस चैनल AKG media को सब्सक्राइब जरूर करें। और, और वहीं साथियों जिस तरह से आकाश आनंद ने आगरा व मथुरा में रैलियां की थी, उसके बाद बड़ा बयान दिया है। आखिर क्या कुछ कहा है, सब कुछ हम आपको बताएंगे। और वहीं साथियों आपको बता दें, ये खबर लिखते हैं अखिलेश यादव। साथियों वाराणसी में काशी विश्वनाथ मंदिर में पुजारी के भेष में जो पुलिसकर्मी वहां नजर आते हैं, तो कितनी निंदनीय बात है ये। एक पुलिसकर्मी एक आम नागरिक की सुरक्षा के लिए होता है, वो ना कि मंदिर में पूजा करवाने के लिए होता है, पुजारी के लिए होता है। ये ख-, बड़ी खबर है, आपको बताएंगे, तो वीडियो पे कंटिन्यू हमारे साथ बने रहिएगा। और वहीं साथियों हम आपको बताएंगे, कैसरगंज के सांसद बृजभूषण शरण सिंह के ऊपर एफआईआर हो चुका है। आखिर क्यों हुआ है, क्या मामला है, सब कुछ हम आपको बताएं। साथियों अगर चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथियों ऐसी ही बहुजन समाज से रिलेटेड खबर व कवरेज हम लेकर आते रहते हैं, तो अपने चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। साथियों सबसे पहले आपको बता दें, जिस तरह से बहुजन समाज पार्टी का जनाधार लोग कह रहे हैं खत्म होता नजर आ रहा है, और मथुरा में जिस तरह से आकाश आनंद ने रैलियां की, उसके बाद आकाश आनंद ने बड़ी प्रतिक्रिया अपनी सोशल हैंडल एक्स पर दी। उन्होंने लिखा, आज आगरा और मथुरा संसदीय क्षेत्र में बीएसपी के समर्थकों, कार्यकर्ताओं और पदाधिकारियों का जोश और जज्बा अद्भुत था। माताओं, बहनों और युवाओं साथियों का जोश देखने लायक था। मैंने साफ कहा कि इस बार जब वोट मांगे आए तो तीन सवाल पूछ, पूछना, कहा हमारा रोजगार, कहा हमारी शिक्षा, कहाँ सुरक्षा। ये तीन बड़ी मांग आकाश आनंद ने, अ, लोगों के बीच रखी। और वहीं कहा, और आपको याद रखना है कि हमारा सिर्फ एक ही धर्म है, शिक्षा, सुरक्षा और रोजगार। जिस तरह से बीजेपी वाले आपको धर्म के नाम पर भटका रहे हैं, हिंदू मुस्लिम कर रहे हैं, उसको लेकर सीधा बीएसपी कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद ने बड़ी प्रतिक्रिया दी। और वहीं लिखा, साथियों इसी जोश और जज्बे के साथ हाथी का बटन दबाकर आने वाले Loksabha चुनाव में बीएसपी और मजबूत करना होगा ताकि हक की आवाज़ को बुलंद कर सकें। जय भीम, जय भारत। साथ ही ये लिखते हैं बीएसपी कोऑर्डिनेटर आकाश आनंद। इस समय बड़े तादाद में आकाश आनंद एकदम बिल्कुल एक्टिव मोड में है। एक से छोटे से छोटे दल और बड़े से बड़े दलों की पोल खोल रहे हैं, उनके पुराने वादे याद दिला रहे हैं। यहाँ तक कि आज़ाद समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष चंद्रशेखर आज़ाद को भी नहीं छोड़ा। से समाजवादी प्रहारी कहते हैं अपनी बुआ जी को बहन जी कहने वाले पहले आकाश आनंद व्यक्ति धरती पर हैं, ये लिखते हैं। तो वहीं पर उनको मुंह तोड़ जवाब देते हुए सूरज कुमार बौद्ध ने लिखा, अपने बाप को पापा ना कहकर नेताजी कहने वाला और भरी सभा में बाप को धक्के मारकर मंच से ढकेलने वाला धरती का पहला नेता कौन है, नाम बताओ। सीधा अखिलेश यादव को बिना नाम लिए हुए अखिलेश यादव लिखते हैं, पुलिस के भेष में पुलिस कर्मियों का होना किस पुलिस मैनुअल के हिसाब से सही है? इस तरह आदेश देने वाला निलंबित किया जाए, कल वो इसका लाभ उठाकर कोई भी ठग भोली भाली जनता को लूटेगा तो उस पर प्रशासन, शासन प्रशासन क्या जवाब देगा, निंदनीय। ये लिखा है अखिलेश यादव ने। और ये बड़ी खबर थी कि जिस तरह से पुजारी के भेष में एक पुलिस वाला वहां पर मंदिर की रखवाली कर रहा है, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है कमेंट में जोर दीजिएगा। और वहीं राहुल गांधी लिखते हैं, जनता को बड़ी महंगाई पड़ी मोदी सरकार में। आटा बीस रुपये किलो था, चालीस रुपये किलो हो गया, दाल अस्सी रुपये किलो थी और दो सौ दस रुपये किलो तक हो गई है। दूध तीस रुपये से छियासठ रुपये लीटर तक, तेल बावन से डेढ़ सौ लीटर डेढ़ सौ रुपये लीटर तक, पेट्रोल छाछठ से सत्तानबे रुपये लीटर तक इसमें हो गया, डीजल बावन रुपये से नब्बे रुपये लीटर हो गया है, रसोई गैस चार सौ दस रुपये से ग्यारह सौ तीन रुपये हो गया है और, और डॉलर अट्ठावन से तिरासी रुपये का हो गया है। जो यूएस का डॉलर होता है वो पहले अट्ठावन यानी अट्ठावन रुपये का था और इस समय तिरासी रुपये का हो गया है यूएस डॉलर। और वहीं साथियों आगे लिखते हैं, इस कमज़ोर महंगाई और रिकॉर्ड तोड़ बेरोजगारी आम जनता पर दोहराई मार है और यह आज देश के लिए दो सबसे बड़े मुद्दे हैं। मीडिया मोदी बात दिखाकर मुद्दे की बात छिपाने की कोशिश करता है ताकि भाजपा सरकार का सच जनता के सामने ना आए। नरेंद्र मोदी दे, देश में अपना रिपोर्ट कार्ड छिपा रहे हैं जिसमें वह सब सब्जेक्ट में फेल हैं और जनता अब उनकी क्लास लगाने को तैयार बैठी है। ये लिखते हैं राहुल गांधी।
साथियों, इस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है? कहीं ना कहीं जो बात ये राहुल गांधी लिखते हैं मगर सही ही लिखते हैं, मगर इनकी पार्टी जिस तरह से काम कर रही है उस पर आपकी क्या प्रतिक्रिया है, जरूर दीजिएगा। और वहीं साथियों आपको बताएं, यूपी के जिला गोंडा से कैसरगंज लोकसभा सीट से कई बार के सांसद बृजभूषण शरण सिंह का तो आप भली भांति जानते होंगे। अभी हाल फिलहाल वो बड़ी चर्चाओं में आए थे पहलवानों के यौन शोषण के मामले में। अब फिलहाल उनको चुनाव लड़ना है, तो चुनाव लड़ने के लिए उनको अभी तक बीजेपी से टिकट नहीं मिला है। इसी को लेकर वो चुनाव की रैली कर रहे थे और रैली कर रहे थे, मगर वो कह रहे हैं कि हमारा दबदबा तो है ही, मगर रैली कर रहे थे उसके बाद भी उन्होंने परमिशन नहीं लिया। इसी के उपलक्ष्य में उनके ऊपर एफआईआर हो गया। ये बड़ी खबर थी। और वहीं साथियों आपको बताएं, अखिलेश यादव का वादा है पूरे देश के युवकों को लैपटॉप दिया जाएगा, गरीब महिलाओं को तीन हज़ार रुपये महीना दिया जाएगा, न्यूनतम मजदूरी चार सौ पचास रुपये की जाएगी, करण को बंद किया जाए ताकि सरकारी नौकरी का सृजन अधिक हो, गेहूं की जगह आटा। और लिखते हैं पाँच सौ का मोबाइल डाटा मुफ्त, दूध सहित सभी फसलों पर एमएसपी, सभी किसानों का कर्जा माफ, अग्निवीर योजना को ख़त्म करेंगे, सभी किसानों को पाँच हज़ार महीना दिया जाएगा, जाति आधारित जनगणना करा के सबको आबादी के हिसाब से अधिकार दिया जाएगा। ये लिखते हैं लालजी वर्मा, और ये लालजी वर्मा एसपी के नेता हैं। ये बड़ी चीज़ लिखते हैं कि अगर ब-, अगर यूपी के अस्सी सीटों पर हम जीतते हैं, यानी समाजवादी पार्टी व इंडिया गठबंधन अगर जीतता है तो वहाँ पर हम इतनी फैसिलिटी देंगे। मगर अभी ये जब ये यूपी के सत्ता में थे, यानी जब यूपी के मुख्यमंत्री थे अखिलेश यादव, तो आखिर इतनी फैसिलिटी क्यों नहीं दी? केवल लैपटॉप वितरण किया, वो भी नाम के लिए, तो जनता को भली भांति पता है। साथियों आज की इस बड़ी खबर में यही सब कुछ था जो।